हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम करेंगे हमारे Time Speed Distance का पार्ट थर्ड, जो हम लोगों ने लेक्चर सीरीज शुरू करी है। मैंने आप लोगों को कहा था जितनी भी टाइप्स के क्वेश्चन बन सकते हैं एक टॉपिक में हम लोग वो करेंगे, और बहुत कम फॉर्मूलाज को याद रख के। तो अभी तक हम लोगों ने दो लेक्चर्स में क्या क्या पढ़ा है एक बार मैं आपको क्विक रिवाइज करवा देता हूँ। हम लोगों ने कुछ क्वेश्चंस पढ़े थे जो रेशो की फॉर्म में थे कि आधा डिस्टेंस हम लोगों ने कवर किया बाय रोड, कुछ डिस्टेंस हमने बाय ट्रेन किया, तो टोटल कितना हुआ उस पर हम लोगों ने बात की। उसके अलावा हम लोगों ने पढ़ा था जब दो स्पीड गिवन हो या दो टाइम गिवन हो तब फॉर्मूला के साथ क्वेश्चन कैसे निकाल सकते हैं, फॉर्मूला भी यहाँ पे लिख देता हूँ। तब हम लोगों ने पढ़ा था अगर दो स्पीड गिवन हो तो S one into S two is equal to D into S one minus S two upon T one minus T two. एक फॉर्मूला हम लोगों ने ये पढ़ा था। इसके अलावा हम लोगों ने क्वेश्चंस किए थे मीटिंग पॉइंट के रिलेटेड कि दो ट्रेन्स मान लो एक जगह से निकलती हैं और ये किसी जगह पे आपस में मिलेंगी, तो बताओ कि उस टाइम पे जो टाइम फ्रेम है, हम लोगों ने जो कंसेप्ट पढ़ा था वो ये था कि जो टाइम फ्रेम होगा उसको सेम रेफरेंस में लेके क्वेश्चन को करने का। तीसरी हम लोगों ने चीजें पढ़ी थी क्रॉसिंग टाइम को लेके, और हम लोगों ने एक आइडिया लिया था रिलेटिव स्पीड को लेके कि किस तरीके से आ, अगर एक ट्रेन आ रही है वो क्रॉस करेगी एक प्लेटफॉर्म को, या एक ट्रेन आ रही है वो क्रॉस करेगी एक पोल को या आदमी को, या दो ट्रेन क्रॉस करेंगी एक दूसरे को। तो हम लोगों ने इस पे क्वेश्चंस को करा। फॉर्मूला अभी तक हम लोगों ने एक ही पढ़ा है जिसको हम लोगों ने क्या कहा था, speed is equal to distance upon time. बहुत से बच्चों को इस टॉपिक का इतना फोबिया है या बच्चों को इतना डाउट रहता है कि कैसे चीजें करेंगे, कैसे क्वेश्चंस को करेंगे। तो देखो quant, quant को अगर हम बात करें, अभी ये आपका जो टॉपिक है ये reasoning में है। reasoning में किस तरीके से क्वेश्चन बनता है तो मैं आपको बताता हूँ। देखो reasoning में या तो आपको डायरेक्शन सेंस का क्वेश्चन इस पे बन सकता है, बहुत बार आपको एवरेज स्पीड में क्वेश्चन यहाँ पे बन सकता है। अभी आज के लेक्चर में हम लोग बोट एंड स्ट्रीम को डिस्कस करेंगे। एक टॉपिक अब इसके ऊपर आपको एक और लेक्चर मिलेगा जो पार्ट फोर होगा, उस पर हम लोग एवरेज स्पीड और एक रेस के क्वेश्चंस बनते हैं कि मान लो दो लोगों ने शुरू किया इतनी स्पीड से, बताओ वो कब मिलेंगे। तो ये क्वेश्चंस बनते हैं, लास्ट लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे। आज हम बोट एंड स्ट्रीम पे काम करेंगे। बहुत से बच्चों को मैथ का एक डर था जिसको हम लोगों ने कहा कि हम लोग निकालेंगे निकालेंगे किस तरीके से। जो हमें डर होता है मैथ्स को लेके, हम लोग उस चीज को करते ही नहीं है। हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग हर एक टाइप को कर रहे हैं। जब आप पेपर में जाओगे आपको क्वेश्चन दिखा मान लो बोट एंड स्ट्रीम पे, आप लोगों को खुद ही स्ट्राइक कर जाएगा अच्छा यार ये तो ऐसे करना था, इसकी चीजें ये। और फॉर्मूला बहुत काम। इससे पहले अभी तक हम लोगों ने एक अरिथमेटिक का एवरेज चैप्टर पढ़ लिया है, उसकी हम लोगों ने दस टाइप्स को कवर किया था। और दस टाइप की अगर मैं बात करूं तो उनमें हम लोगों ने जो फॉर्मूला पढ़ा था वो एक ही पढ़ा था, sum of observation upon number of observations. उसको ही लेके हम लोगों ने पूरा चैप्टर खत्म किया। आज की डेट में कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं है जो आप लोगों का नहीं निकलेगा। सेम Time Speed Distance की अगर हम बात करें, मैंने आपको कहा एक फॉर्मूला जो आपको याद रखना है वो होता है speed is equal to distance upon time. आपको बस ये याद रखना, आपको ये भी याद नहीं रखना कि time is equal to distance upon speed होता है क्या होता है, इसको भी याद रखने की जरूरत नहीं, आपको सिर्फ इसको याद रखना है। तो अब हम लोग करेंगे, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बार नजर डाल लेते हैं सिलेबस के ऊपर भी, जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी तक अगर रीजनिंग की बात करूं, हम लोग number series, letter series, semantic series को कर चुके हैं। स्पीड, डिस्टेंस और टाइम हम लोग अभी कर रहे हैं। इसके बाद जो लेक्चर होगा स्टेटमेंट कंक्लूजन का, मैंने आपको एक लेक्चर पढ़ाया है मैराथन में, लेकिन अब मैं आपको करवाऊंगा इसका एक और प्रैक्टिस सेट, जिसमें कोशिश करेंगे 30 से 50 के बीच बीच में क्वेश्चंस को सॉल्व करें। जो कंसेप्ट आप लोगों को अगर थोड़े से भूले भी हैं उसके ऊपर वापस से काम करेंगे। तो ये मैं आपको करवाऊंगा, फिर हम लोग नेक्स्ट पे जाएंगे। और अगर हम बात करें क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, जो इसका सेकंड पार्ट है, इसमें एक हमारा ग्राफ ऑफ लीनियर इक्वेशन रह चुका है, डीआई हमारी रहती है और हाइट एंड डिस्टेंसेस रहती है और, और इनके प्रैक्टिस सेट रहते हैं। इसका जो थ्योरी पार्ट है वो हम लोग कवर कर चुके हैं। दो तरीके से मैं आप लोगों को इसकी प्रैक्टिस करवाऊंगा। पहले प्रैक्टिस सेट में मैं आप लोगों को कोशिश करूंगा जो हमारी एनसीईआरटीज हैं, नाइन्थ की हो गई या टेंथ की हो गई, जो उसकी एक्सरसाइजेज हैं, पहले मैं आपको वो सॉल्व करवाऊंगा। अभी मैंने आपको एक ओवरव्यू दिया है सिर्फ यहाँ पे कि चीजें होती क्या हैं, फॉर्मूलाज क्या होते हैं, किस तरीके से इक्वल एंगल सबटेंड करती हैं कॉर्ड्स, ये सब चीजें हम लोगों ने देखा है। पहले मैं आपको एनसीईआरटीज करवाऊंगा, उसके बाद मैं आपको करवाऊंगा एसएससी के क्वेश्चन जो पेपर में पूछे गए हैं, फिर वो सीजीएल के होंगे, सीएचएसएल के होंगे, प्रैक्टिस सेट की फॉर्म में। और जब हमारा ये पूरा पार्ट खत्म हो जाएगा फिर मैं आपको यहाँ पे लेके आऊंगा हमारे सेक्शनल टेस्ट, ठीक है, जो हम लोग वीडियो की फॉर्म में करेंगे। साथ ही साथ अगर आप लोगों को ये सारा कंपाइल चाहिए तो हमारा पंचायत सेक्रेटरी वीएलडब्ल्यू का कोर्स अवेलेबल है हमारी TRIPLE S की ऐप पे। इसमें आप लोगों को video lectures, mock test, notes, MCQ series सब मिल जाएगा। और साथ ही साथ टॉपिक टेस्ट हम लोगों के बहुत जल्द यहाँ पे सारे ही सब अपलोड हो जाएंगे एक ही साथ, आप लोग इसको अपने हिसाब से कर सकते हैं, अनलिमिटेड अटेम्प्ट है। फिर आपको सेक्शनल टेस्ट जो है वो मिलना शुरू हो जाएंगे। सेक्शनल टेस्ट में क्या होगा, पूरा का पूरा सेक्शन होगी सेम पेपर की तरह, और जब वो हो जाएगा, और हमारी कोशिश ये है कि फर्स्ट सितंबर से हम लोग हम इसका पहला Mock Test देंगे, Mock Test नंबर वन। जब हमारा ऑलमोस्ट अभी 70 टू 80% सिलेबस हो चुका है, जो थोड़ा सा रहता है उसको भी कवर करेंगे 31 अगस्त तक। फिर पहला Mock Test हम लोग देंगे फर्स्ट सितंबर को, वो हमारी ऐप पे आ जाएगा। फिर उसका एक पूरा स्केड्यूल बना के उस पर काम करेंगे, क्योंकि ये चीजें हमें करनी कैसे वो सीखनी है। और साथ ही साथ जो अभी हमारे ऑफर्स थे TRIPLE S इंडिपेंडेंस डे के ऊपर, ये ऑफर्स को एक्सटेंड कर दिया गया है 19 अगस्त तक, जब तक आपकी जन्माष्टमी है। तो अगर आप में से कोई भी हमारा पूरा Complete Course लेना चाहता है तो 500 की जगह आपको 400 में मिल जाएगा। VLW panchayat secretary, SI finance, junior assistant, जितने भी हमारे जे एंड के के एग्जाम्स हैं, अगर आप लोगों को हमारी लाइब्रेरी में आना चाहते हैं, जम्मू और उधमपुर ब्रांच का आप लोग यहाँ पर एड्रेस देख सकते हैं और इन नंबर पे आप लोग कॉन्टेक्ट कर सकते हैं अगर आपको कोई क्वेरी होगी। यहाँ पे ये पर मंथ के चार्जेस है।
और हमारे जो टेस्ट सीरीज हैं, जो बच्चे वीएलडब्ल्यू की मांग कर रहे हैं, वो फर्स्ट सितंबर से ही हम लोग अलग में लॉन्च करेंगे। अभी जिन बच्चों ने कोर्स में Enroll किया, आप लोगों को टेस्ट सीरीज खरीदने की जरूरत नहीं है, आपको उसी में ही टेस्ट अनलॉक हो जाएंगे। तो ये आप लोगों के लिए जो लोग लेना चाहते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से आप लोग कर लीजिए। अब सारी चीजें हो गई, अब आते हैं टॉपिक के ऊपर। सबसे पहली चीज अब हम यहाँ पे जो डिस्कस करेंगे बोट एंड स्ट्रीम के ऊपर, जो आप लोगों को पता होनी चाहिए। ये टॉपिक बहुत सारी जगह पे अलग से मेंशन होता है, अलग सा चैप्टर बोलते हैं, लेकिन ये एक सब पार्ट है टाइम एंड डिस्टेंस का ही। अब देखो होता क्या, मान लीजिए ये कोई एक हमारी स्ट्रीम है, या फिर मान लीजिए कोई एक हमारी रिवर है। यहाँ पे हमेशा आप लोगों को पता है कि रिवर किस डायरेक्शन में फ्लो करती है। रिवर हमेशा फ्लो करती है हमारी डाउनवर्ड। कभी आपने उल्टा ऊपर की तरफ बहता हुआ पानी देखा है? नहीं देखा। मान लीजिए यहाँ पे क्या है, जिस भी डायरेक्शन में ये रिवर फ्लो कर रही है, इसको हम मान लेते हैं वाई किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ये जा रही है। आप लोगों ने अगर जम्मू से तवी देखी होगी, अगर आप लोग कश्मीर से आप लोगों ने वहां पे अलग अलग रिवर्स देखी होंगी, लेक देखी होंगी, तो मान लीजिए वाई किलोमीटर पर आवर की स्पीड से आपकी जो रिवर है वो जा रही है। रिवर का फ्लो हमेशा डाउनवर्ड रहता है और बीच में मान लीजिए एक बोट है, ठीक है, मान लीजिए कोई एक बोट है जो कि यहाँ पे ट्रेवल कर रही है इसी डायरेक्शन में, यानी कि इसी डायरेक्शन में हमारी बोट भी जा रही है। इसकी स्पीड मान लो, स्पीड ऑफ बोट क्या है, स्पीड ऑफ बोट मान लो एक्स किलोमीटर पर आवर। और इसको हम लोग क्या कहेंगे इस केस में, इस केस में हम लोग इसको कहते हैं डाउन स्ट्रीम। अब एक हम लोगों ने कंसेप्ट पढ़ा था किसका, रिलेटिव स्पीड का। अब देखो अगर आपसे पूछा जाए ये दोनों ट्रेवल कर रहे हैं, बोट की स्पीड क्या है, बोट की स्पीड है एक्स, डायरेक्शन क्या है स्ट्रीम के साथ ही। अब आप लोग खुद एक चीज को विजुअलाइज करो, आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारे एडवेंचर स्पोर्ट्स होते हैं, ट्रैकिंग करने आप लोग जाते हैं या फिर आप लोग बोटिंग के लिए जाते हैं, आ, तो आप लोगों ने एक चीज देखी होगी, मान लो यहां से अगर आपकी बोट को मैं धक्का दूं इस डायरेक्शन में, जिस डायरेक्शन में आपका पानी फ्लो कर रहा है, तो आपकी स्पीड क्या होगी, बढ़ेगी कम होगी। सिंपल सा कंसेप्ट याद रखना, ज्यादा इसमें चीजें हम लोगों को डिस्कस नहीं करनी, हम लोगों को बस यहाँ पे चीज को समझना है। मान लो आपकी बोट इस डायरेक्शन में है, मैं अगर आपकी बोट को धक्का दूंगा नीचे की तरफ आ, तो आपकी स्पीड बढ़ेगी कम होगी, आपकी स्पीड ऑब्वियस है बढ़ेगी। तो डाउन स्ट्रीम में क्या होता है, डाउन स्ट्रीम में जो हमारी रिलेटिव स्पीड होती है वो होती है x plus y kilometre per hour. पहला कंसेप्ट, सिंपल सी चीज है। फॉर्मूला क्या है याद रखना, फॉर्मूला हमारा वही है, डिस्टेंस इक्वल टू जो होता है हमारा speed is equal to distance upon time.
फॉर्मूला हमारा वही चलेगा, आपको क्वेश्चन सॉल्व करके बताऊंगा आपको खुद क्लियर हो जाएगा। ये तो कंसेप्ट था किसका, डाउनस्ट्रीम का, समझ आया। जब अब सिंपल लैंग्वेज में लिखेंगे, रिवर के फ्लो के साथ जब चलता है, जो चलती है बोट, उसको हम लोग डाउनस्ट्रीम कह लेते हैं सिंपल सी लैंग्वेज में। अब दूसरा केस आ जाता है यहाँ पे हमारा अपस्ट्रीम का। अब अपस्ट्रीम में क्या है, मान लो यही हमारी रिवर है, ठीक है, और ये हमारी रिवर तो आपको पता है कि किस डायरेक्शन में फ्लो कर रही है, हमारी इस डायरेक्शन में ही फ्लो कर रही है, किससे, मान लो वाई किलोमीटर पर और की स्पीड से, ठीक। अब यहां पे हमारी एक बोट है, ठीक है, मान लो ये हमारी बोट है, ये अपस्ट्रीम जा रही है, जो हमारी डायरेक्शन है पानी की उसके अगेंस्ट जा रही है, किस स्पीड से जा रही है, मान लो एक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड से। अब इस केस में क्या हम कहेंगे, इसको हम कहेंगे अपस्ट्रीम। ये दो कंसेप्ट हैं बेसिक। और इसकी अगर रिलेटिव स्पीड आपसे पूछी जाए कितनी होगी, अब आप मेरे को बताओ कि अब मान लो हमें स्विमिंग, अगर आप में से किसी बच्चे ने कभी स्विमिंग करी होगी, स्विमिंग पूल में भी अगर, या फिर अगर कभी आप लोग करे होंगे, अगर आप फ्लो के साथ अपनी स्पीड करते हो तो आपकी स्पीड बढ़ जाती है, अगर आप उसके अगेंस्ट जाओगे तो आपकी स्पीड कम हो जाती है। तो इस केस में रिलेटिव स्पीड क्या हो जाती है, x minus y kilometre per hour. Basic concept है, जब रिवर, रिवर के फ्लो के अपोजिट चलते हैं हम लोग तो हमारी स्पीड क्या हो जाती है, कम हो जाती है। अगर पूछेगा अपस्ट्रीम कितनी होगी तो वो होगा एक्स माइनस वाई, इसके अगेंस्ट में हम लोग जाएंगे। और अगर कभी पूछा जाएगा कि अगर फ्लो के साथ बह रहे हैं यानी कि डाउन स्ट्रीम में जाने तो रिलेटिव स्पीड क्या हो जाएगी, एक्स प्लस वाई। तो यही था पूरा एक कंसेप्ट। बहुत सारी बुक्स में आपको बहुत सारे फॉर्मूलाज मिलेंगे। मैंने आपको एक चीज स्टार्टिंग में बार बार कही है कि फॉर्मूलाज जितने कम पता होंगे ना उतना फायदा होता है पेपर में, मैथ की सेक्शन में। ट्रिक्स जितनी कम पता हो उतना फायदा होता है। अब कई सारी ट्रिक्स ऐसी होंगी जो ना सिर्फ एक क्वेश्चन पे लगती है, एक तरीके के टाइप पे लगती है, हम लोग वो सीख के जाते हैं। और पेपर में जरूरी नहीं है कि आपको वो चीज पूछी जाए। हर एक टाइप पे, बोट एंड स्ट्रीम में भी तीन चार अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, सारे हम लोग यहाँ पे इसी लेक्चर में डिस्कस करेंगे, सिंपल एक ही फॉर्मूला के साथ। क्या चीजें सीखी है हम लोगों ने, डाउन स्ट्रीम के केस में क्या होता है, रिलेटिव स्पीड में क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, यानी कि ऑब्वियस है ऐड हो जाएगी x plus y kilometre per hour. और ये फॉर्मूला तो हमें पता ही है कि स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। और जो एवरेज स्पीड का क्वेश्चन आपको एक्सपेक्टेड होता है कि अगर इसमें पूछा जाए तो ये क्या होता है, ये भी हमारा कुछ नहीं होता, ये होता है total distance cover upon total time taken. Same formula हमारा हर जगह चलता है। और अपस्ट्रीम में हम लोगों ने क्या समझा, जब कभी भी हम लोग अपोजिट यानी कि इसके अगेंस्ट, ये जो हमारी रिवर है या कोई भी चीज आप इसको मान लीजिए, इसके अगेंस्ट अगर मान लो हमारी बोट चल रही है या कोई बंदा स्विम कर रहा है यहाँ पे, अगर अपोजिट डायरेक्शन में ये कर रहा है तो उसकी स्पीड ऑब्वियसली क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, क्योंकि कोई उसको यहाँ पे अपोजिट डायरेक्शन में धकेलेगा। तो ये सिंपल सा कंसेप्ट था डाउनस्ट्रीम और अपस्ट्रीम का। अब सीधा हम लोग चलेंगे क्वेश्चंस के ऊपर, क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे और क्वेश्चंस को हम लोग सीखेंगे। यही चीज अभी तक पढ़ी। डाउनस्ट्रीम में क्या होता है, रिवर के फ्लो के साथ चलना, और इसमें ऑब्वियस सी बात है, अगर आप किसी चीज को मान लीजिए कोई अगर आपको पानी का फ्लो यहाँ पे और आप भी साथ ही साथ स्विमिंग शुरू कर देते हैं इसी डायरेक्शन में, तो आपकी स्पीड में वो स्पीड भी ऐड हो जाएगी। ठीक, अब मान लीजिए यहाँ पे आप लोग तैर रहे हैं ऊपर की तरफ, पानी का फ्लो आपको नीचे की तरफ लेके आ रहा है, और यहाँ पे आपकी ऑब्वियस स्पीड बात है, जो स्पीड आपकी नेचुरल स्पीड है जो कि मान लीजिए एक्स है, वो भी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो यही कंसेप्ट है पूरे इस चैप्टर का, रिबोट एंड स्ट्रीम्स का। अब बात करेंगे सीधा क्वेश्चंस के ऊपर। आप लोगों क्वेश्चंस के ऊपर चलते हैं, किस तरीके से पेपर में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। पहला क्वेश्चन आप लोगों के सामने है, एक आदमी है जो स्विम करता है 48 किलोमीटर का along the flow of a river. 48 kilometre बहुत ज्यादा हो गया ये। मान लीजिए कि एक आदमी है, देखो हर एक चीज को जरूरी नियम बनाए, मान लो पहला क्वेश्चन मैं आपको बताता हूं। एक आदमी है, वो क्या कर रहा है, स्विम कर रहा है फ्लो के साथ। मान लीजिए फ्लो यहां पे है, टोटल डिस्टेंस कितना है, डी डिस्टेंस हमें गिवन है 48 किलोमीटर का। फ्लो के साथ कर रहा है कितने टाइम में, टाइम कितना गिवन है, 8 आवर्स। ठीक है, अब यहां पे एक चीज बताओ, अब यहां पे फ्लो के साथ अगर कर रहा है तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, डाउनस्ट्रीम। ठीक है, और डाउनस्ट्रीम क्या होती है हमारी हमेशा, मान लो ये x की स्पीड से जा रहा है, ये y की स्पीड है, तो ये क्या होगी हमारी, ये होगी x plus y kilometre per hour. अब यहां से एक चीज देख लो, फॉर्मूला वही है, बार बार एक ही फॉर्मूला आप लोगों के सामने लिख रहा हूं, आपको बस यही फॉर्मूला याद रखना है। अब स्पीड कितनी गिवन है, x प्लस वाई किसके बराबर होगी, डिस्टेंस अपॉन टाइम के। डिस्टेंस क्या है हमारे पास 48 और ये क्या आ गया 8, कैंसिल आउट कर दो, x प्लस वाई कितना आ गया 6 किलोमीटर पर आवर। ठीक, अगली लाइन क्या कह रही है, if it take 12 hour to return to the same distance. मान लो ये बंदे ने ट्रेवल कर दिया, ये पूरा डिस्टेंस इसने यहां तक ट्रेवल किया 48 किलोमीटर का, यहां पहुंचा, यहां आके इसको सूझी की नहीं भाई वापस जाना है, वो वापस ऊपर की तरफ किया डायरेक्शन, यानी कि यहां पे क्या हुआ अपस्ट्रीम, और अपस्ट्रीम क्या होती है, अब जो यहां पे इसकी स्पीड है और जो यहां पे यहां पे हम लोगों ने देखा रिवर की स्पीड है, ये क्या हो जाएगी x minus y kilometre per hour. अब सेम चीज सेम कंसेप्ट, अपस्ट्रीम क्या होगी x माइनस वाई, डिस्टेंस तो देखो वही रहा जो यहां से यहां तक का था, लेकिन टाइम कितना लगा इस बार इसको 12 घंटे। ये कैंसिल आउट कर लोगे, ये आ गया आपका 4 किलोमीटर पर आवर, यहां तक आ गया। अब देखो ध्यान से, पूछा गया गया है speed of the flow of river. अब दो इक्वेशंस हमारे पास यहां पे क्या है आ गई है। पहली क्या आ गई है यहाँ पे, x प्लस वाई किसके बराबर है 6 के, x माइनस वाई किसके बराबर है यहाँ पे 4 के। अब पूछा क्या गया है, देखो पूछा गया है यहाँ पे speed of the flow of river.
ठीक है, यानी कि हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है y। अब सिंपल सी बात है, इसको सब्ट्रैक्ट कर दो। ये अब आप लोगों ने अगर बचपन में पढ़ा है तो आप लोगों को आसानी हो जाएगी। एक्स एक्स कैंसिल हो जाएगा, टू वाई आ गया हमारे पास कितना, दो, और वाई क्या आ जाएगा हमारे पास एक किलोमीटर पर आवर। अब ये तो थी पहली चीज, समझ आया? ये चीजें पेपर में पूछी जाती है। अगर मान लो यहाँ पे speed of flow of river की जगह स्पीड ऑफ मैन पूछी जाती इन स्टिल वाटर, तो इसमें हमें क्या निकालना था, इसमें हमें एक्स निकाल लेना था। तो ये पूरा कंसेप्ट है। ये चीज अगर आप समझ गए हो, ये जो यहाँ पे मैंने बनाया है, ये जो डाउन स्ट्रीम लिखा है, ये जो अपस्ट्रीम लिखा है, इसमें बस यही चीज है जो आपको समझनी है। और इसमें बहुत बार क्वेश्चंस बनते हैं। कुछ लोग इसको अलग चैप्टर की तरह ट्रीट करते हैं, लेकिन ये Time Speed Distance का ही एक सब पार्ट है, तो हम इसको इसी के साथ कवर करेंगे। तो आंसर यहाँ से आ गया हमारा एक किलोमीटर पर आवर, क्योंकि हमसे पूछी गई थी फ्लो ऑफ द रिवर। ठीक, यहां तक चीजें क्लियर हैं, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट के ऊपर अब बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या लिखा है यहाँ पे, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें यहाँ पे लिखा गया है एक बोट है जो कि 12 किलोमीटर डाउन स्ट्रीम जाती है। अब जो चीजें लिखी है ना उसको आप लोग उस तरीके से लिखना शुरू करो, जरूरी नहीं है हर बार हम लोग डायग्राम इस केस में बनाएं। देखो डाउन स्ट्रीम का क्या मतलब है, डाउन स्ट्रीम का क्या मतलब है, डाउन स्ट्रीम का मतलब अभी तक हम लोगों ने पढ़ा, यानी कि अपनी स्पीड होगी साथ साथ वाई यानी कि स्पीड हो जाएगी जिस भी रिवर के साथ वो जा रहा है, ठीक है, और वापस आ रहा है वो स्टार्टिंग पॉइंट में कितने घंटे में, तीन पॉइंट में, तीन घंटे में। अब यहां से हमें चीजें कुछ देखने को मिली। अब देखो क्या लिखा है, बना ही लेते हैं इसको। मान लो ये डाउन स्ट्रीम है, एक आदमी है वो यहां से जाता है यहां तक, ठीक, स्विमिंग के करते करते, और सॉरी ये बोट है, बोट बना लो, एक बोट है वो जाती है पहले यहां से और फिर क्या करती है वो यहां पहुंचने के बाद क्या करती है, यहां से वापस ऊपर आती है। टोटल टाइम कितना लगता है उसको, टोटल टाइम इसने बोला है उसको लगता है तीन घंटे। अब ये टोटल टाइम कितना होगा, जो टाइम डाउन स्ट्रीम जाने में लगा प्लस जो टाइम अपस्ट्रीम आने में लगा, टोटल कितना है तीन घंटे। ये क्वेश्चन यहां पे गिवन है। अब देखो distance is equal to, sorry speed is equal to distance upon time, और टाइम किसके बराबर हो जाएगा हमारा, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। अब डिस्टेंस गिवन है नहीं गिवन है, मान लो ये टोटल डिस्टेंस है डी, ठीक, सॉरी डी हमें गिवन है, डिस्टेंस हमें गिवन है कितना, बारह किलोमीटर। अब टी डाउन कितना होगा, ये होगा बारह किलोमीटर अपॉन स्पीड कितनी होगी, आप लोग बताइए जल्दी से, स्पीड कितनी होगी यहां पे, स्पीड होगी हमारी x plus y plus upward भी आ रहा है तो यानी कि ये कितनी होगी x माइनस वाई, किसके बराबर हो गया, तीन के बराबर। अब इन क्वेश्चंस को करने के ना दो तरीके होते हैं। पहला मैं आपको इसका ट्रेडिशनल मेथड बताऊंगा, थोड़ा सा लंबा होता है ये, जिसको हमें अवॉइड करना है। अब आपको आज मैं एक चीज सिखाऊंगा, वो होती है हमारी ऑप्शनल अप्रोच। ऑप्शनल अप्रोच के ऊपर मैं आपको बाद में लेके आऊंगा। अब पहले इस पे बात करते हैं। देखो twelve upon x plus y है plus twelve upon x minus y है। अब बचपन में अगर आप लोगों को याद है A plus B into A minus B किसके बराबर होता था, A square minus B square. Seventh class की बुक में है, ध्यान से एक बार पढ़ लेना। अब इसका एलसीएम लेंगे तो ये क्या होगा, ये होगा x square minus y square, ठीक, किसके बराबर होगा, twelve into x minus y plus twelve into x plus y is equal to three. अब इसको फर्दर सॉल्व करते हैं, ट्वेल्व एक्स, सॉरी यहाँ पे एक और चीज, हमें एक चीज तो यहाँ पे गिवन है, स्पीड ऑफ करंट हमें गिवन है तीन, तो y की जगह मैं सीधा तीन ही लिख देता हूं, ठीक है, x minus three plus twelve into x plus three is equal to three, और x square minus three square की जगह क्या लिख देता हूं मैं, सीधा नाइन, ठीक है, यहां तक तो चीजें गिवन है। अब इसको आगे सॉल्व करते हैं, ये हो जाएगा हमारे पास क्या, ट्वेल्व एक्स नहीं होगा ये, ये ट्वेल्व है। अब इसको फर्दर सॉल्व करो, twelve x minus thirty six plus twelve x plus thirty six is equal to, अब ये यहाँ पे चले जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, ठीक है, क्या हो गया ये three x square minus twenty seven. अब इसको सॉल्व करोगे जब आप लोग, छत्तीस से छत्तीस गया, चौबीस x is equal to three x square minus twenty seven. Twenty four x को हम लोग इस साइड ले आएंगे, यहाँ पे क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन जाएगी एक। अब आप लोग यहाँ पे सोच रहे हो कि यार ये कितना डिफिकल्ट है, इसको छोड़ देते हैं, पेपर में कहाँ करेंगे, थ्री कॉमन ले लो इस पूरी इक्वेशन में। ये मैं आपको एक ट्रेडिशनल मेथड सिखा रहा हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगा ऑप्शनल अप्रोच कैसे होती है। और ये आ गया हमारे x square minus eight x minus nine is equal to zero. अब इसके फैक्टर्स कर लो, x square minus nine x minus x. जो अगर मैं आपको क्वाड्रेटिक पढ़ाऊंगा तो मैं आपको वहां पे करवाऊंगा ये चीज़ कैसे लिखी मैंने, बट इसकी आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी। X is equal to x minus nine, और यहाँ से आप ले लो माइनस वन, एक सेकेंड रुकिएगा, एट एक्स हो गया हमारा नाइन, इसको सॉरी ये प्लस एक्स होगा, यहाँ पे आ गया प्लस वन, और ये हो गया हमारा x minus nine is equal to zero. और एक फैक्टर बना एक्स माइनस नाइन, एक बना एक्स प्लस वन, और आपको पता है ये जब जीरो के बराबर है तो एक्स की वैल्यूज आएंगी minus nine, sorry plus nine और माइनस वन। अब माइनस में हो सकती नहीं है तो एक्स की वैल्यू तो देखो भैया यहां से आएगी नाइन। अब ये क्वेश्चन हम लोगों ने सॉल्व किया, इतनी क्वाड्रेटिक इक्वेशंस बनाई, इतना सब किया, फिर आंसर आया। अब मैं आपको बताऊंगा ऑप्शनल अप्रोच, जिसको नोट करना है स्क्रीनशॉट ले लेना, बट इस तरीके से पेपर में सॉल्व नहीं करना। अब आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम देने जा रहे हो, अब आप लोगों को थोड़ा सा अपनी जो अप्रोच है उसमें चेंज लाना पड़ेगा, चीजें सीखनी पड़ेंगी। चीजों को सीखोगे तो डर निकलेगा, चीजों को सीखोगे तो खुद चीजें बना पाओगे। अब ये बहुत सारी चीजें जो मैं आपको आज पढ़ा रहा हूँ, ये मुझे किसी ने नहीं कभी सिखाई, खुद सीखी है, प्रैक्टिस कर करके सीखी। अब देखो टी डाउन स्ट्रीम कितना हो गया हमारे पास, टी डाउन स्ट्रीम हम लोगों ने देखा था बारह upon x plus three plus बारह अपॉन एक्स माइनस थ्री। यहां तक इक्वेशन हम लोगों ने बनानी थी, किसके बराबर है, तीन के बराबर। अब अब जो हम लोग डिस्कस करेंगे वो क्या होती है, वो होती है ऑप्शनल अप्रोच।
पहले देखो हमें क्या चाहिए। देखो एक चीज हमें देखनी है, एक चीज पहले हमें देखनी है ऑप्शनल अप्रोच में कि जो आंसर मिल रहा है वो क्या है, तीन। अब x की वैल्यू इनमें से कोई एक होगी, उठा के डाल दो। ट्वेल्व अपॉन, पहले मैं उठा लेता हूं बारह, बारह प्लस तीन प्लस बारह अपॉन बारह माइनस तीन, बारह अपॉन पंद्रह प्लस बारह अपॉन नौ, इसको कैंसिल कर दो, ये हो गया फोर अपॉन फाइव प्लस ये हो गया हमारे पास फोर अपॉन थ्री। एलसीएम ले लो पंद्रह, फोर थ्री ट्वेल्व, फाइव फोर ट्वेंटी, ये हो गया थर्टी टू अपॉन पंद्रह। क्या ये तीन आ रहा है? नहीं आ रहा, यानी कि आपका आंसर ट्वेल्व है ही नहीं। दूसरा केस नाइन उठा लेते हैं, बारह upon nine plus three plus बारह अपॉन नाइन माइनस थ्री। अब ये हो गया बारह अपॉन बारह प्लस बारह अपॉन छः, कैंसिल किया ये आया वन, कैंसिल किया ये आया दो, ये आया तीन। क्या हमें तीन चाहिए? चाहिए। आंसर करने की जरूरत ही नहीं है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन तक पहुंचना ही नहीं है। समझ आया? नहीं समझ आया तो मैं आपको वापस समझाता हूं। सबसे पहली चीज क्या करनी है, सबसे पहली चीज हमें देखनी है जो भी हमें स्टेटमेंट गिवन है उससे हमें एक इक्वेशन बनानी है। इक्वेशन हम लोगों ने बना ली, T downstream plus T upstream, हमें टाइम अपस्ट्रीम जो था वो तीन घंटे गिवन है। अब इक्वेशन यहां तक हम लोगों ने इसको बना लिया। अब आगे क्वाड्रेटिक इक्वेशन पे जाना है, सॉल्व करना है, फिर आंसर निकालना है, इसमें बहुत टाइम वेस्ट होगा। पहली चीज जितना टाइम उसमें लगेगा आप लोग ऑप्शनल अप्रोच से चले जाओ। सीक्वेंस ऐसे उठाना है ऐसे उठा लो, लेकिन एक जो पर्टिकुलर सीक्वेंस मैं आपको बता रहा हूं इसका ध्यान रखना। इसका सीक्वेंस होता है सी डी ए बी। कभी भी ये एक मतलब आप लोग मान लीजिए, ये भी मैंने खुद ही बनाया है, जब भी कभी ऑप्शनल अप्रोच से जाना है ना, इस सीक्वेंस में जाना है। एग्जामिनर जानबूझ के जो सही आंसर होता है ना इन केसेस में वो कहीं यहाँ पे रखता है। पहले बच्चा को कोशिश करता है कि वो डी पे जाएगा, उल्टे अप्रोच में भी गलत करता है, फिर वो सी पे आएगा। लेकिन बहुत हद तक ना ऑप्शनल अप्रोच अगर कभी भी लगानी है ना, एक मतलब ये कोई फिक्स पैटर्न नहीं है, हो सकता है आपका आंसर बी ही हो, लेकिन कभी भी ऑप्शनल अप्रोच के लिए जाना है तो इस अप्रोच से आप लोग जरूर जाना। सी डी ए बी इस अप्रोच से आप लोग जाना। अगर मैं आपकी बात करूं इसी पर्टिकुलर क्वेश्चन की तो आपका आंसर शायद से लास्ट अटेम्प्ट में आएगा। बट एक अगर मतलब आप मान लीजिए कि प्रैक्टिस बहुत की है, या फिर हम लोगों ने पूरे पूरी अगर मैं आपसे बात करूं, जब हम लोग पढ़ते थे हम लोगों ने किरण पब्लिकेशन की बुक आती थी एक, जिसमें मैथ के अप्रॉक्सीमेट बारह हजार क्वेश्चन होते थे पूरे अरिथमेटिक एडवांस के। वो बुक मैंने दो बार सॉल्व की है, जिसमें सारे आज तक जितने एसएससी के क्वेश्चन है वो सब वहां पे होते हैं। तो ये प्रैक्टिस ही आप लोगों को मैं एक चीज बता रहा हूँ, तो ये आप लोगों के ऊपर है। अगर कभी भी गेस करना है, ऑप्शनल अप्रोच से जाना है, तो इस सीक्वेंस को फॉलो करना। ये आप लोग खुद जब प्रैक्टिस करोगे तो सीख जाओगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है यहाँ पे, अब इस क्वेश्चन को देखो, आप लोगों को चीजें समझने में आ जाएंगी। एक आदमी है जो कि रो करता है, यानी कि एक रो करता है सिक्स किलोमीटर पर आवर की स्पीड में इन स्टिल वाटर, यानी कि क्या उसकी खुद की स्पीड कितनी है, छह किलोमीटर पर आवर।
Speed of current हमें गिवन है कितनी, दो किलोमीटर पर आवर। ठीक है, यहाँ पे जो जो चीजें गिवन है उसको लिखते चलो। अब बोला क्या गया, it takes three और hours more in the upstream than in downstream for the same distance. अब मुझे एक चीज बताओ, ये आ गया हमारा टाइम अपस्ट्रीम और ये आ गया हमारा टाइम डाउन स्ट्रीम। अब एक चीज मुझे बताओ ध्यान से सोच के कि इसके इक्वेशन क्या बनेगी। पहला स्टेप हमेशा बोट एंड स्ट्रीम में ये है कि हमें इक्वेशन बनानी है क्वेश्चंस को समझ के, फिर ऑप्शनल अप्रोच लगाओ या जो मर्जी लगाओ, वो आपका आंसर निकल ही जाएगा। अब कहा क्या गया है, उसने कहा है एक आदमी है वो जब कभी भी रो करता है, मान लो ये हमारी स्ट्रीम है, यहाँ पे कहीं वो आदमी है जो रो करता है, वो जब कभी भी डाउन स्ट्रीम जाता है या फिर डाउन स्ट्रीम जाता है मान लो छह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, और मतलब उसकी खुद की स्पीड, और दो किलोमीटर पर आवर क्या है उसकी आ, फ्लो जो है रिवर का फ्लो है उसके ऊपर बात की गई है। अब यहां पे क्या कहा गया है कि वो तीन घंटे ज्यादा लेता है अपस्ट्रीम के समय। अब मुझे एक चीज बताओ, अगर मुझे स्ट्रीम इस इक्वेशन को सही से बैठाना है तो मैं कहां पे तीन घंटे को ऐड करूंगा या किस डायरेक्शन में जाने के लिए मुझे ज्यादा समय लगेगा? क्या मैं अगर मान लो मुझे ट्रैवल करना है, अब इसको विजुलाइज करो, इस इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने, जैसे आपको मैंने मेंसुरेशन का टाइम बताया था ना कि अपने आप को अपने रूम को एक क्यूबॉइड समझ लो, उसकी एजेस को देखो, कॉर्नर्स को देखो, आपको खुद समझ आ जाएगा कितने फेसेस होते हैं कितने नहीं। अब आप एक चीज देखो कि मुझे डाउन स्ट्रीम जाना है इस स्पीड के साथ, तो क्या मुझे ज्यादा टाइम लगेगा कम लगेगा? ऑब्वियस सी बात है कम टाइम लगेगा, यानी कि जो टाइम हमें डाउन स्ट्रीम लगेगा वो कम होगा किसके कंपैरिजन में, जो टाइम हमें ऊपर आने के लिए लगेगा। अब मुझे इस इक्वेशन को क्या करना है, हमें कहा गया है कि अब या तो देखो इस तरीके से बना सकते हो या तो आप इसको डायरेक्ट कर सकते हो कि किसमें ज्यादा टाइम लगा। ऑब्वियस सी बात है डाउन स्ट्रीम में मुझे कम टाइम लग रहा है, यानी कि अगर इसको मैं ऐसे लिखता हूं तो ये इक्वेशन पूरी सेटिस्फाई करेगी, बिल्कुल करेगी। कि या फिर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं T upstream minus T downstream is equal to three hours, यानी कि इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं, वही बात रही T upstream is equal to three plus T downstream. समझ आया? बिल्कुल ये चीज आपको बस इक्वेशन बनानी है। अगर आपने प्लस थ्री अपस्ट्रीम के साथ लिख दिया ना कि भैया अपस्ट्रीम में ज्यादा टाइम लगता है, तो ये क्वेश्चन गलत हो जाएगा, आप लोग कर नहीं पाओगे। अब इस क्वेश्चन में कुछ नहीं रहा अगर आप लोगों ने ये क्वेश्चन बना दिया तो। अब क्या कहा गया है, अब हमें पूछा गया डिस्टेंस फाइंड करना। मान लो ये डिस्टेंस था हमारा डी किलोमीटर। अब अपस्ट्रीम के केस में क्या होता है, D upon X minus Y plus three plus D upon X plus Y.
अब x और y हमें वैल्यूज गिवन है। D अपॉन छः माइनस दो क्या हो गया? चार, तीन प्लस छः प्लस दो क्या हो गया? आठ। अब इसको सॉल्व करना है, उसको वहां ले जाओ, इसको यहाँ ले आओ, चलो हम कर लेते हैं। D upon four minus D upon eight is equal to three, ऐसे कर लो। अब ये हमारा यहाँ से आ गया एलसीएम, पहले हम ले लेते हैं, एलसीएम हो जाएगा आठ, ये हो गया two D minus D is equal to three, और ये two D minus D, D is equal to, ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो गया ट्वेंटी फोर किलोमीटर हमारा सीधा सीधा आंसर। ठीक है, यहाँ तक चीज़ें आई तो बिल्कुल अच्छी बात है। अगर अभी तक सारे क्वेश्चन समझ आ रहे हैं तो उससे भी अच्छी बात है, अगर नहीं समझ आ रहे तो कोई बात नहीं, होमवर्क आप लोग पहले लिख लेना, क्वेश्चंस को आप लोगों को खुद की प्रैक्टिस करनी है। एक और क्वेश्चन लेते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा मिलता जुलता जो कि ऑलरेडी पेपर में पूछा जा चुका है। अब क्या क्वेश्चन है यहाँ पे, इसको पहले ध्यान से देखो। यहाँ पे हमें गिवन है एक स्पीड ऑफ द करंट. अब करंट क्या होता है, वही जो फ्लो ऑफ रिवर या इसको करंट ही कहते हैं, इसको मान लीजिए क्या है, यानी कि वाई गिवन है हमें कितना, पांच किलोमीटर पर आवर की स्पीड। ठीक, इसके अलावा क्या बोला, एक मोटर बोट है जो कि कितना जाती है, goes ten kilometre upstream and back again to the starting point in fifty minutes. समझ आया? नहीं समझ आया तो बनाओ, ठीक है, बनाओगे तो समझ आएगा। अब यहां पर मान लो ये एक हमें रिवर है या कुछ भी चीज है, एक बोट, मोटर बोट है ये। अब ऐसा जरूरी नहीं है पेपर में आप पहले पूरी मोटर बोट को सजाओ, यहाँ पे लिखो मोटर बोट, ऐसा नहीं है, बस समझने के लिए बस एक बना देना। क्या कहा गया है यहाँ पे, कहा गया है जो वाई है वो है पांच किलोमीटर पर आवर, ठीक है। एक मोटर बोट है जो कि अपस्ट्रीम जाती है, यहां से पहले ऊपर जा रही है फिर वापस नीचे आ रही है। कितना टाइम उसको टोटल लग रहा है, पचास मिनट। अब बात यहाँ पे किलोमीटर पर आवर में चल रही है, मिनट में यहाँ पे बोला पचास मिनट कितने घंटों के बराबर होता है बताओ, फिफ्टी बाय सिक्सटी, इसको हम लोग लिख सकते हैं फाइव बाय सिक्स और, यानी कि क्या गिवन है, T upstream plus T downstream किसके बराबर होगा, फाइव बाय बताओ जल्दी से सिक्स आवर्स के बराबर बराबर। तो यहां पे पहली चीज है डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस भी हमें यहां पे गिवन है कितना, दस किलोमीटर है। तो ये पूरा जो डिस्टेंस है ये दस किलोमीटर है। अब टाइम अपस्ट्रीम कितना होता है, speed is equal to distance upon time, और time is equal to distance upon speed. तो डिस्टेंस दस गिवन है, अब अपॉन में क्या है, अब y गिवन है हमें यहाँ पे पहले ही, तो इसको मान लो मैं लिख देता हूं अपस्ट्रीम को पहले, चलो मैं वैसे लिखता हूं x minus y plus ten upon x plus y is equal to five by six. ठीक है, अब y को डाल दो पांच, t upon x minus five plus t upon x plus five is equal to five upon six. अब देखो सेम क्वेश्चन है, या तो आप इसको क्या कर सकते हो, क्वाड्रेटिक बना सकते हो, एलसीएम ले सकते हो, या इसको आगे फर्दर सॉल्व कर सकते हो, या तो इसको लेके चल सकते हैं ऑप्शनल अप्रोच के साथ। पहला ऑप्शन मैंने आपको एक ट्रिक बताई थी, क्या, सी आगे आप लोग बताओ सी डी ए बी। अब मान लो सी को लेते हैं, 25 ले लेते हैं, एक्स की वैल्यू मान लो 25 है। अब 25 माइनस पाँच, पच्चीस माइनस पाँच होता है हमारा कितना, 20 प्लस दस अपॉन पच्चीस प्लस पाँच प्लस दस अपॉन तीस। अब इसको आगे फर्दर सॉल्व करो, one upon two plus one upon three, LCM आया सिक्स, तीन प्लस दो, ये आ गया फाइव बाई सिक्स। क्या हमें फाइव बाई सिक्स चाहिए? हमें बिल्कुल फाइव बाई सिक्स चाहिए। आंखें बंद करके आंसर मार्क कर दो। ये अप्रोच इसी वजह से मैंने की, जो मेरे को नहीं पता था सच में कि इसका आंसर ये होगा। अब इसमें ऑप्शन कोई भी डाल के देख लो, आंसर आ जाएगा। इसको पूरा एलसीएम लेके भी सॉल्व कर सकते हो, आपका आंसर तब भी ये आ जाएगा, लेकिन टाइम आपका यहाँ पे इस अप्रोच से बचेगा। ऑप्शनल अप्रोच जिसको हम लोग कहते हैं, ठीक है। ऑप्शनल अप्रोच हमेशा तुक्का मारना नहीं होती, स्मार्ट वर्क ये कहते हैं। जो ट्रिक्स आप लोग कहते हो ना कि बहुत सारी ट्रिक्स सीखते हैं, वो ट्रिक्स कुछ नहीं होती। सिंपल एक फॉर्मूला रखो। बहुत सारे चैप्टर्स में आपको ऑप्शनल अप्रोच मैं सिखाऊंगा, अलजेब्रा तो पूरा ही हम लोग ऑप्शनल अप्रोच से करेंगे, लेकिन आई होप यहाँ तक आपको ये क्लियर हुआ होगा। फाइव बाई सिक्स आंसर आ गया हमारा यहाँ से, यानी कि फाइव बाई सिक्स जो है ये मैच हो गया, आंसर सीधा सीधा पच्चीस हम लोग लिख लेंगे। अब एक और चीज हमेशा ध्यान रखना, यहाँ पे क्या पूछा जाता है। मैंने आपको पहले भी कहा था कि हमेशा यहाँ पे ध्यान से पहले पढ़ना कि क्या पूछा गया है। Speed in kilometre of per hour of the motor boat, यानी कि एक्स ही पूछा गया था। कई बार हमसे पूछ लेता है डाउन स्ट्रीम क्या है, एक्स हम लोग निकाल लेते हैं, लेकिन वहां पे गलती हो जाती है, तो ये चीज का ध्यान रखना। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, आप लोगों को फिर थोड़ा सा कॉन्फिडेंस मिलेगा। वैसे तो मैंने आपको होमवर्क देना था, लेकिन आप लोग इसको पहले एक बार खुद ध्यान से देखो क्या कहा गया है। एक आदमी है, वो बोट को अपनी रो करता है अठारह किलोमीटर, यानी कि डिस्टेंस हमें गिवन है कितना, अठारह किलोमीटर। कितने टाइम में करता है, चार घंटों में। Down stream and returns upstream in twelve hours. पहली चीज बताओ डाउन स्ट्रीम क्या होता है। अब अब ये तो आपको दिमाग में बैठ जाना चाहिए। डाउन स्ट्रीम क्या हो गया, एक्स प्लस वाई, ठीक है। एक्स प्लस वाई हम लोगों को कितना गिवन है, अब यहाँ पे x plus y speed is equal to distance upon time. Distance कितना गिवन है, अठारह अपॉन चार, ठीक। दूसरे केस में आ जाओ, अपस्ट्रीम के केस में क्या कह रहा है, अपस्ट्रीम के केस में क्या होता है, एक्स माइनस वाई, और एक्स माइनस वाई किसके बराबर कह रहा है, सेम डिस्टेंस कवर करता है, लेकिन कितने घंटे में, बारह घंटे में। और इसको सॉल्व करोगे तो ये आ गया नाइन बाई टू, इसको करोगे तो ये आ गया आपका सिक्स थ्री बाई टू, छः से गया तो। अब x प्लस वाई गिवन है, x माइनस वाई गिवन है। अब देखो यहाँ पे जब हमें इक्वेशन हमारी इस तरीके से बन गई ना, तब ये कुछ भी पूछ ले। अब पूछा गया क्या है, इसने पूछा है कि भाई स्ट्रीम निकालो, यानी इस x को माइनस कर दो, ये साइन चेंज हो जाएंगे, ये माइनस हो जाएगा, तो ये आ गया हमारे पास टू वाई is equal to nine by two minus three by two, nine minus two three six by two, ये आ गया सीधा थ्री अपॉन में चला गया यहाँ से टू। अगर किसी को ये स्टेप नहीं समझ आया मैं वापस से करके बता देता हूँ। इसका एलसीएम लिया पहले हम लोगों ने, ये मैं आप लोगों को चाहता हूँ कि आपकी स्पीड भी इस तरीके तक आए, लेकिन फिर भी अब एलसीएम इसका यही रहेगा सिक्स बाय टू, ये कैंसिल हो गया, ये हो गया थ्री, और थ्री किसके बराबर हो गया टू वाई के, तो वाई क्या हो गया थ्री बाई टू यानी कि वन पॉइंट फाइव, और यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? कुछ भी नहीं है इसमें, बस आपको डाउन स्ट्रीम अपस्ट्रीम का कंसेप्ट पता होना चाहिए, distance upon time is equal to speed. बाकी इक्वेशन बना दो कि आंसर आपका हंड्रेड एंड टेन परसेंट आएगा ही आएगा। और अब ऑप्शनल अप्रोच तो मैंने बता दिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं जिसमें आप लोगों को एक और चीज बताता हूँ। यहाँ पे क्या कहा गया है, speed of a boat along the current and against the current. अब अलोंग द करंट का क्या मतलब कि एक बोट है अलोंग द करंट, ये क्या हो गया, ऑब्वियस सी बात है डाउन स्ट्रीम। ये क्या हो गया आपकी एक्स प्लस वाई, कितनी गिवन है हमें यहाँ पे फोर्टीन। और अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे हमें बोली गई है स्पीड ऑफ करंट अगेंस्ट कितनी है सात। अब हमसे पूछा गया है कि फाइंड करो स्पीड ऑफ वाई, या तो इसको भी सेम इक्वेशन में, लेकिन एक और चीज मैं आपको आज शॉर्टकट एक और बताता हूँ। अब देखो हमें पता है एक्स प्लस वाई किसके बराबर है चौदह के, एक्स प्लस माइनस वाई किसके बराबर है सात के। देखो खुद ही यहाँ से वैल्यूज उठाओ, यहाँ पे डालो। अगर एक तीन पॉइंट पाँच मैं लेता हूँ, या मान लो एक मैं दो पॉइंट पाँच लेता हूँ, मान लो वाई मैंने ले लिया दो पॉइंट पाँच, तो ये किसके बराबर होगा, ये होगा ग्यारह पॉइंट पाँच के बराबर। ये क्या हो गया फोर्टीन। अब देखो ग्यारह पॉइंट पाँच माइनस टू पॉइंट फाइव सात होता है, नहीं होता, तो यानी कि ये आंसर है ही नहीं, टू पॉइंट फाइव आपका आंसर है ही नहीं। अब दूसरे केस में मान लो मैं उठाता हूँ तीन, अगर ये तीन है तो ग्यारह प्लस तीन हो गया हमारा चौदह, तो क्या ग्यारह माइनस तीन हमारा सात होता है, नहीं आठ होता है, तो यानी कि ये भी आंसर नहीं है। थ्री पॉइंट थ्री पॉइंट फाइव उठाते हैं अब। अब देखो ten point five plus three point five किसके बराबर हुआ चौदह के। अब देखो ten point five minus three point five सात के बराबर होता है, बिल्कुल होता है, तो आंसर आपका आ गया थ्री पॉइंट फाइव। समझ आया? जरूरी नहीं होता हर बार हर क्वेश्चन को सॉल्व करना, उसका आंसर निकालना। प्रैक्टिस इतनी कर दो कि आप डायरेक्ट ऑप्शन से ही आंसर निकाल दो। अगर सॉल्व करोगे तो भी हार्डली आपको चालीस सेकंड लग जाएंगे, अगर इस रोज से जाओगे तो इसमें आपको बीस से तीस सेकंड लग जाएंगे। लेकिन फर्क क्या होगा, जब आपकी प्रैक्टिस ज्यादा होगी ना, तब आप लोगों को चीजें चीजों से डर नहीं लगेगा, तब आप लोगों को ना कॉन्फिडेंस रहेगा। अब आज मैं ये क्वेश्चन से निकाल रहा हूँ, मुझे पता है भाई थ्री पॉइंट फाइव आंसर। कई बच्चे क्या होंगे ट्रिक से आंसर निकाल लेंगे ना, फिर भी वो ट्रेडिशनल अप्रोच से जाएंगे कि नहीं आंसर कंफर्म करने के लिए। ये मेरे साथ भी होता था, मैं भी जाता था, मैं भी आंसर निकालता था ऐसे ही, लेकिन ये गलत है। आपको प्रैक्टिस करनी है। अब होमवर्क क्या है, देखो होमवर्क आपको मैं बता रहा हूँ, आप लोगों को Time Speed Distance के क्वेश्चंस उठाने हैं बोट एंड स्ट्रीम के, खासतौर पे कहीं से भी ओपन चैलेंज कहीं से भी उठाओ, सॉल्व करो। जो क्वेश्चन सॉल्व नहीं होता, हमारा फेसबुक ग्रुप है, हमारे फेसबुक ग्रुप पे जाओ, वहाँ पे पोस्ट करो, आपको वहाँ पे बच्चे आंसर कर ही देंगे। चालीस हज़ार लोग वहाँ पे बैठे हैं और मैं ये चीज़ पूरे कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि वहाँ पे कोई भी ऐसा क्वेश्चन दुनिया का नहीं है जिसका आंसर वहाँ पे नहीं मिलेगा। हाँ, बहुत सारे क्वेश्चन ये हैं कि एग्जाम कैलेंडर कब आएगा, पेपर कब होंगे, उसका आंसर आपको वहाँ पे भी नहीं मिलेगा और वो पोस्ट भी मत करना। फोकस कर रहे हैं, अब रोज लेक्चर्स आएंगे, रोज हम लोग कोशिश करेंगे कि अपनी तैयारी को इतना ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर लेंगे जब भी एग्जाम कैलेंडर आए, जब भी एग्जाम डेट आए, तो हमारी तैयारी उतनी हो कि हम पेपर क्वालिफाई कर सके। तो अभी के लिए सिर्फ इतना ही। जो लोग ये चैनल पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, और अगर अभी तक आप लोग इसमें Enroll नहीं हुए, आप इसमें Enroll कर सकते हो। चार सौ रुपये में आज की डेट में आपका जियो का मोबाइल का रिचार्ज नहीं होता। हम लोग आपको पूरा बीस हज़ार की कोचिंग यहाँ पे प्रोवाइड कर रहे हैं और कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है जो हम लोग ज़बरदस्ती कर रहे हैं या फिर आप लोगों के साथ कह रहे हैं। आप लोग लेक्चर्स आपको यहाँ पे भी मिल जाएंगे, लेकिन बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपको यहाँ पे नहीं मिल सकती, जिसके लिए ऐप हम लोगों ने बनाई है। इस ऐप को हो सके तो फाइव स्टार रेटिंग दें, क्योंकि बहुत सारे एलिमेंट्स हमारी रेटिंग जानबूझ के गिराने की कोशिश कर रहे हैं कि हम लोग उनको सपोर्ट नहीं कर रहे। तो हमारे पास आप लोगों का सपोर्ट है, तो हमें पता है कि वो बहुत ज़्यादा होता है। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत, bye bye, take care, all the best, see you soon, take care. मेहनत करते चलो, क्योंकि अब कोशिश मेरे एंड से रहेगी कि लेक्चर आपको रोज मिलेगा। ठीक है guys, take care, see you soon.